Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अंग्रेजी को लेकर हमेशा आग बबूला रहते हैं और एक बार फिर से नीतीश कुमार और अंग्रेजी के बीच के इस 36 के आंकड़े को लेकर के india gathbandhan की बैठक के दौरान भी नीतीश कुमार अपना आपा खोते दिखे। जी हां, दिल्ली में india gathbandhan की जो बैठक हुई थी, इस बैठक को लेकर अब भीतर खाने की जो एक बड़ी रिपोर्ट सामने आ रही है, उसकी माने तो नीतीश कुमार ने बैठक के दौरान टीएमके नेता टीआर बालू के अंग्रेजी को लेकर के बताए गए उनके जो अनुरोध थे, इस पर आग बबूला हो गए हैं। दरअसल ये पूरा का पूरा मामला तब हुआ जब नीतीश कुमार india gathbandhan की बैठक में शामिल होने गए थे और दिल्ली में मंगलवार को india gathbandhan की बैठक हुई। इस बैठक में विपक्ष के 28 दल शामिल थे, जिसमें कांग्रेस नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने एक तरीके से कहा जाए तो इस बैठक की अध्यक्षता की और सबसे पहले मल्लिकार्जुन खड़गे बैठक में बोले और उसके बाद डीएमके नेता और तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन की बारी आई तो उन्होंने भी अपनी बात अंग्रेजी में रखी और इसके ठीक बाद नीतीश कुमार की बारी आई। तो नीतीश कुमार ने जब अपनी बातों को रखा तो जैसा नीतीश कुमार हमेशा करते हैं, उन्होंने अपने चिर परिचित अंदाज में अपनी भाषा यानी कि हिंदी में अपनी बातों को रखा। तो जब नीतीश का पूरा का पूरा भाषण समाप्त हुआ तो उसके बाद उनकी बातों का अंग्रेजी में अनुवाद करने का अनुरोध डीएमके नेता टीआर बालू ने किया। इस दौरान बैठक में मौजूद राष्ट्रीय जनता दल के सांसद मनोज झा ने नीतीश कुमार की बातों को अंग्रेजी में अनुवाद करना जब शुरू किया तो इसे लेकर के अचानक से नीतीश कुमार आपा खोते नजर आए। सूत्रों का कहना है कि नीतीश कुमार ने इसे लेकर के गंभीर आपत्ति जताई कि आखिर जब देश की राष्ट्रभाषा हिंदी है तो हर एक व्यक्ति को हिंदी में कुछ समझने के लिए सक्षम होना चाहिए और ऐसे में अगर उनकी बातों का अंग्रेजी में अनुवाद किया जाता है तो यह उचित नहीं है। और इतना ही नहीं, नीतीश कुमार ने तो यहाँ तक कहा कि अंग्रेजी भाषा तो तब आई जब अंग्रेज भारत में आए और अंग्रेजों से के खिलाफ जब हमारे स्वतंत्रता सेनानी आंदोलन कर रहे थे तो उस दौरान अंग्रेजी देश भर में अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग वजहों से बोली सुनी जाने लगी। लेकिन अब मौजूदा समय में अगर हम अंग्रेजी में अपनी बातों को रखते हैं तो यह उचित नहीं है और राष्ट्रभाषा होने के नाते हर एक भारतीय को अंग्रेजी समझने में सक्षम होना चाहिए। हालांकि नीतीश कुमार और टीआर बालू के बीच हुए इस गर्मा-गर्म बहसबाजी के बीच जो वहां मौजूद अन्य नेता थे उन्होंने बीच बचाव किया। सूत्रों का यहां तक कहना है कि नीतीश कुमार और टीआर बालू के बीच इस गर्मा-गर्मी भरे माहौल के बीच अचानक से जो वहां पर मौजूद अन्य नेता थे चाहे कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे हों, कांग्रेस नेता सोनिया गांधी हों या फिर lalu yadav हों या फिर अन्य नेता हों, उन तमाम नेताओं ने तुरंत बीच बचाव किया और इस बात को यहीं खत्म करने की नसीहत दी। इसके साथ ही लेकिन जो नीतीश कुमार ने जो बातें कही, यानी कि अंग्रेजी में अनुवाद नहीं कराने की बात, तो इस पर भी सहमति एक तरीके से बनी और उनकी बातों का राजद सांसद मनोज झा ने अंग्रेजी में अनुवाद नहीं किया। और इसके बाद ले जो कुछ हुआ वह एक तरीके से कहा जाए तो नीतीश कुमार के लिए एक झटका भी आप मान सकते हैं, क्योंकि नीतीश कुमार ने भले ही अंग्रेजी को लेकर यह कहा हो कि अंग्रेजी बोलने से बेहतर है हम हिंदी में अपनी बातों को रखें, हिंदी में प्रत्येक भारतीय को बातों को समझने में सक्षम होना चाहिए, लेकिन नीतीश कुमार ने भले ही ये बातें कही हों, लेकिन बैठक में मौजूद जो अन्य नेता थे, जिसमें एक बड़ा नाम दिल्ली के मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के नेता अरविंद केजरीवाल का भी शामिल है, उन्होंने भी अपनी बातों को अंग्रेजी में ही रखा। यानी कि एक राष्ट्रीय फलक पर अपनी बातों को रखने के लिए अरविंद केजरीवाल ने भी जिस भाषा का सहारा लिया वह हिंदी नहीं बल्कि अंग्रेजी रही। जबकि अगर आप याद करें तो अरविंद केजरीवाल अक्सर हाँ तमाम मंचों पर, साथ ही साथ जब कभी मीडिया को संबोधित करते हैं या किसी कार्यक्रम में जाते हैं तो अक्सर वे हिंदी में ही बोलते नजर आते हैं। लेकिन उन्होंने कल इस हिंदी और अंग्रेजी के बीच के विवाद के बीच एक तरीके से कहा जाए तो नीतीश कुमार को आईना भी दिखाया और उन्होंने खुद अंग्रेजी में बातें रखी। जबकि इसके अतिरिक्त जो गैर हिंदी भाषी राज्यों से नेता आए थे, चाहे वो ममता बनर्जी हों, एम के स्टालिन हों या फिर वामपंथी दलों के कई नेता हों, उन तमाम नेताओं ने भी अपनी बातों को अंग्रेजी में ही रखा। इसके अतिरिक्त सोनिया गांधी जो अक्सर हाँ अंग्रेजी में बोलती दिखती हैं, उनके बारे में भी कहा गया कि उन्होंने भी अंग्रेजी में अपनी बातों को रखी। तो एक तरीके से नीतीश कुमार भले ही हिंदी और अंग्रेजी को लेकर के इस तरीके की बातें करें, लेकिन उनके हिंदी प्रेम और अंग्रेजी को लेकर के उनका एक सुझाव नेताओं को भी अक्सर हाँ नागवार गुजरता है। और india gathbandhan की बैठक में भी कुछ कुछ ऐसा ही देखने को मिला, जब नीतीश के सुझावों से इतर जाकर के नेताओं ने अंग्रेजी में ही अपनी बातों को रखा।